मारुति सुजुकी इको फ्रेंट्स रियर विल की जो स्प्रिंग है वो चेंज करने वाले हम तो यहां पर स्प्रिंग दी गई है और जब खड़े में गिरती है सस्पेंशन वीक हो जाते है पिछे के और सामान लिया ज्यादा इको के अंदर जब कॉमर्सेल यूज तो आप द देवाले रास्ते में चल यह गाड़ी तो यह स्प्रिंग टूट गया है फ्रेंट्स और यह चैचीज भी टूटा हुआ है यहां पर इसे तो स्प्रिंग नहीं टूटती है फ्रेंट्स लेकिन टूट आ चुका है कि तरिके के लगता है यह पर की वर और यहां से पिटता है यह टूट गया है फ्रेंट्स प्रिंग कि यह निव इंस्टॉल करने वाले है तो आपके गाड़ी के अंदर पिछे के रियर सस्पेंशन वीक हो गए हो तो आप चेंज कर सकते हो यह अगर यह सही नहीं रहेगा तो गाड़ी जब जितना जंप लेगी तो यह स्प्रिंग टूटने के चांस है और जितना है उतना इस के अंदर आप सामान परें और मत करे अधाना जंपर देक्दम फैल है यह जंपर जब फैल हो जाता है तभी स्प्रिंग टूट था यह फ्रेंस मोश्टोपली यह काम नहीं करता है तो गाड़ी पे गुमने वाला है तो स्प्रिंग ज्यादा मुमेंट करेगा तो वह तूट जाएगा क्यूक्त वह भूवह आता यह जंपर एकदम फ्री है और यहां पर यह करिश चुका है थोड़ा पार्ट चेत्रिस का के गया था यहां पर इस तरीके के रहे का यह विशा हुआ है कि न्यू जंपर डालने वाले फ्रेंट्स आप देख सकते हो यहां पर इसकी आलत अगर न्यू रहेगा तो इस तरीके के काम नहीं करेगा सुरी यह उल्टा में काम करवा रहा हूं उसको सीधा ही करके काम करना जाहिए लेकिन यह पर फ्रेंट्स यह डालने वाले हैं प्रेंट्स और आप देख सकते हैं यहां पर यह भी गिश चुका है तो जो गिशा हुआ है वो यहां पर गशा हुआ है इस जगह से और यह निकल्चु का ओल भी करेंट्स यहां पर रहता है यहां पर यह स्पिरिंग भी बिठा दिया है पर्फेक्ट गारी इद्दम हो चुकी है पहले ही हाइड कम था अभी हाइड भी बढ़ गया और पहले गारी हीलती भी बहुत थी अबहुत ही एक दम पर्फेक्ट है है एक कंपलेट खूए पहले यहां पर जू जाता था अभी वह भी नहीं चूता है एक उंखली जैसी जगह रह जाती यहां पर क्योंकि जो स्प्रिंग टूट गया था उसकी से में प्रॉब्लेम हो रहा था और अभी वह चीज का काम करवाना बागी है और वेल्डिंग करवा जाएगा हो जाएगा जाएगा हो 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 जा